अगर आप मेदू वड़ा और सांभर वड़ा खाने के शौकीन हैं और उसे बनाना चाहते हैं घर पे बट बना नहीं पाते क्योंकि इतना लंबा प्रोसेस होता है कि आप पीछे हट जाते हैं, तो ये वीडियो है आपके लिए। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए लेकर के आ गई हूँ instant vada की रेसिपी। ऐसी रेसिपी जो घर की ही चीज़ों से आसानी से पाँच मिनट में बनकर के तैयार हो जाती है और खाने में इसके क्या कहने, आप वड़ा, मेदू वड़ा, इडली सारे कुछ भूल जाने वाले हैं इसे खाने के बाद। तो चलिए झटपट से इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को पूरा वॉच करना है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इसके लिए सबसे पहले एक बोल में लेंगे कटे हुए प्याज। मैंने यहाँ पे दो बड़े साइज़ के प्याज को इस तरह से लंबाई में स्लाइस कर लिया है और आप देख सकते हैं इस तरह से थोड़े से मोटे मोटे कट किया है इन्हें, बहुत ज़्यादा मोटे भी नहीं करना है आपको। अब क्या करेंगे, हथेलियों की सहायता से इन्हें इस तरह से मसलते हुए क्रश कर लेंगे। इससे दो बातें होंगी, एक तो इसमें जितने भी रेशे हैं वो खुल जाएंगे और दूसरा प्याज हल्का सा नरम पड़ जाएगा। तो कम से कम दो मिनट तक हाथों से इसी तरह से प्याज को मसल लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने प्याज को मसलते हुए इनके रेशे खोल लिए हैं और इस तरह से ये हो गया है। अब क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे अदरक, जो मैंने यहाँ पे एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, थोड़ा सा इस तरह से बारीक कटा हुआ। अब इसमें अपने हिसाब से हरी मिर्ची ऐड कर देंगे। मैंने एक ही ली है क्योंकि बच्चे भी खाने वाले हैं मेरे यहाँ पे। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा करी पत्ता भी ऐड कर देंगे, आप चाहें तो बारीक कट करके भी ऐड कर सकते हैं। और थोड़ा सा धनिया की पत्तियां ऐड कर दी हैं बारीक कटी हुई। थोड़ा सा यहाँ पे मोटा मोटा ग्रेट करके मैंने गाजर भी ऐड कर दिया है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। आधा चम्मच जाएगा इसमें साबुत ज़ीरा, आधा चम्मच ही अजवाइन डाल दिया है। खटाई के लिए इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच दही आप डाल देना। मेरे पास बिल्कुल भी नहीं थी दही, सो मैंने यहाँ पे नहीं डाली है, बट आप पक्का ऐड करना, उससे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया फ्लेवर आता है इसमें। अब इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद चम्मच की सहायता से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्याज को हमने पहले ही हथेलियों की सहायता से मसल लिया था। अगर आप इस स्टेज पे भी इसे अच्छे से मसलना चाहते हैं तो सारी चीज़ें ऐड करने के बाद भी हथेलियों की सहायता से अच्छे से प्याज को मसल के उसके रेशे खोल सकते हैं। प्याज को हथेलियों से मसलने वाला स्टेप बिल्कुल भी स्किप ना करें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये इसके लिए। अब मैंने यहाँ पे आधा कप मैदा ले लिया है। यहाँ पे मैदे से हम इसकी बाइंडिंग करने वाले हैं, तो थोड़ा-थोड़ा मैदा ऐड करते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। तो इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे जिससे कि हमें पता चलेगा कि इसमें कितनी मैदे की रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ पे इस तरह से मसलते जाएंगे ताकि प्याज जितना भी पानी छोड़ेगा उसी में हमें इसे मसलते जाना है। धीरे-धीरे आप देखेंगे कि ऊपर से पानी नहीं ऐड करना होगा, प्याज के पानी में ही अच्छे से ये इस तरह से हथेलियों से दबाते हुए अगर मिक्स करते जाएंगे तो ये अच्छे से बाइंड हो जाएगा, मिक्स हो जाएगा।
बट अगर आपको लगता है कि बिल्कुल ड्राई सा है तो थोड़ा सा पानी चुटकी भर ऐड कर सकते हैं। बट मैंने यहाँ पे पानी तो नहीं कि ऐड किया है अभी तक। मैं इस तरह से मसलते हुए ही इसे अच्छे से बाइंड कर रही हूँ। इस तरह से धीरे धीरे ऐड करते जाएँगे। थोड़ा सा लंबा प्रोसेस होगा इस तरह से मसलते हुए ऐड करने का, जिससे कि प्याज पानी छोड़ता जाएगा और ये अच्छे से बाइंड होता जाएगा। इस इंस्टेंट वड़े की ये रेसिपी देखने के बाद आप सारे पुराने तरीके भूल जाने वाले हैं। घर की चीज़ों से आसानी से पाँच मिनट में बन जाता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो जब चाहे इसे आप बना सकते हैं। तो वीडियो अगर पसंद आ रही है तो वीडियो को अभी लाइक कर दें। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, बाइंड कर लिया है और ये कुछ ऐसा सा तैयार हुआ है बिना पानी के। तो यहाँ पे एग्जैक्ट आधा कप मैदा पूरा लग गया है, बट मैदा थोड़ा सा घट बढ़ सकता है। तो यहाँ पे हमारा मिक्सचर है वड़ा बनाने के लिए बिल्कुल तैयार। ना तो हमने इसमें बेकिंग सोडा डाला है, ना ही बेकिंग पाउडर। बिना इन दोनों चीज़ों के ही आज हम वड़ा बनाएंगे, सुपर क्रिस्पी सुपर टेस्टी। और हाँ, इसे रेस्ट पे भी नहीं छोड़ना है, इंस्टेंटली आप इसे बना सकते हैं। तो आ जाते हैं अब गैस की तरफ। आप देख सकते हैं मैंने एक कढ़ाई में तेल ले लिया है। तेल आपको मीडियम गरम कर लेना है, बहुत ज़्यादा गरम तेल में भी नहीं फ्राई करना है। तो मीडियम गरम तेल में इस वड़े को हम फ्राई करेंगे। वड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हाथों को पानी से अच्छे से गीला कर लेना है। उसके बाद आपको अमाउंट लेना है लड्डू के जितना मिक्सचर का, और इसे हथेलियों के साथ ऐसे इस तरह से गोल आकार दे देना है। उसके बाद इसे हल्का सा इस तरह से फ्लैट कर लेना है, दबा लेना है और उंगली की मदद से इसमें इस तरह से छेद बना लेना है। और इस तरह से बहुत आसानी से आप इसे वड़े का शेप दे सकते हैं। और धीरे से हम इसे ऑयल में छोड़ देंगे। और इसी तरह से आप एक एक करके कढ़ाई में डाल सकते हैं वड़े, जितने भी आसानी से इसमें आ जाएं। यहाँ पे आपको मीडियम गरम तेल में ही इन्हें फ्राई करना है, नहीं तो ये सिर्फ ये ऊपर ऊपर से सिक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो इन्हें आपको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से उलट पलट करते हुए दोनों साइड से दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। कुछ ही देर में आप देखेंगे वड़े बहुत अच्छे से सिक गए हैं और मीडियम फ्लेम पे मैंने इन्हें दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से सेक लिया है और ये बिल्कुल तैयार हो चुके हैं फ्राई होकर के। तो इन्हें निकालेंगे एक एक करके। आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं। तो पहला बैच फ्राई हो चुका है, सभी को निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से ये फ्राई हो चुके हैं। दूसरा बैच भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो इन्हें वड़े का शेप ना दे करके, अगर आपको मुश्किल लग रहा है ये शेप देना, तो आप इन्हें पकौड़े के जैसे या फिर टिक्की के जैसे भी शेप दे करके फ्राई कर सकते हैं। दूसरा बैच भी यहाँ पे हमने फ्राई करके रेडी कर लिया है, इन्हें भी निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने सभी को अच्छे से फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं। तो तैयार हो चुका है हमारा instant vada, जिसे आप सांभर, चटनी या फिर हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं, या फिर आप इसे टमाटो केचप के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब है कि आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आज की instant vada की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। So bye bye guys, see you soon on my next video. Till then take care, thanks for watching my videos, thank you so much.